किसान क्रिशी बिल के विरोध में आंदोलन रत हैं सरकार और किसानों में कई बार बात चीत हो चुकी है इसी कड़ी में अब दिल्ली में 35 दिनों से डेरा डाले किसानों की सरकार से 7 वी बार बात चीत हुई है हर बार की तरह किसान अपना खाना साथ लाए थे लेकिन इस बार अलग ये हुआ कि सरकार के दो मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर और पियुश गोयल किसानों के लंगर में शामिल हो गए कई घंटे के बाद बैठक खत्म होई और दो मुद्दों पर रजामंदी बन गई अगली बैठक चार जनवरी को दोपहर दो बजे से होगी आपको यहां बता दे कि किसानों के चार बड़े मुद्दे हैं पहला सरकार तीनों कृशी कानूनों को वापिस ले दूसरा सरकार ये लीगल गैरंटी दे कि वह मिनिमुम सपोर्ट प्राइस जारी रखेगी तीसरा बिजली बिल वापस लिया जाएगा वर चोता किसानों का मुद्दा पराली जलाने पर सजा का प्रावधान वापस लिया जाना है कई घंटे की बाचीत के बाद बिजली बिल और पराली से जुड़े दो मुद्दो पर सहमती बन गई इसके बाद किसान ने ताउने भी नर्वी दिखाई उन्होंने 31 दिसंबर को होने वाली ट्रैक्टर रैली को टाल दिया वही क्रिशी कानून और MSP पर अभी भी मतभेद बरकरार है यहां आपको पताती चलेगी खेती से जुड़े तीन कानूनों के खिलाफ किसान आंदोलन का आज 35 दिन है सरकार और किसानों के बीच 21 दिन के बाद आज सातवे दोर की बाचीत हो चुकी है इस ते पहले 6 दोर की बाचीत में कोई हल नहीं निकल सका था किसान तीनों कानूनों को रद करने की मांग पराड़े है यह आपको जानना चाहिए कि किसान क्यों विरोद कर रहे है किसानों का कहना है कि सरकार 2003 के बिजली कानून को संशोधित कर नया कानून लाने की तैयारी कर रही थी किसानों का कहना है कि इससे किसानों को बिजली पर मिलने वाली सबसिडिक खत्म हो जाएगी किसानों की एक मांग पराली जलाने पर लगने वाले जुर्माने का प्रस्ताव भी है इसके तहल पराली जलाने पर किसानों को 5 साल तक की जेल और 1 करोड रुपे तक का जुर्माना लग सकता है बता दे चले कि किसान तीनों कानून रद करने की मांग पर अड़े हुए है किसान संगठनों का कहना है कि जब तक सरकार कानून रद नहीं करती तब तक आंदोलन चलता रहेगा ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल KBD Banquets Enterprise